फिल्म जगत में न जाने कितनी सारी हस्तियां हैं जिन्होंने अपने अपने हिसाब से आसमान के सितारे धरती पर लाए। सैकड़ों हजारों नाम ऐसे भी हैं जिनकी पहचान आज धुंधली सी पड़ी है। पर हमारा channel biography and real life story ने ऐसे कलाकारों की जीवनी को दर्शकों तक पहुंचाने का प्रण लिया है। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपकी अनामिका। आज कहानी सुनाने वाली हूं मशहूर अभिनेत्री suhasini mulay जी की। फिल्मों के शौकीन दर्शकों के लिए इनका नाम अनजाना तो नहीं होगा, पर ऐसे भी लोग हैं जो suhasini mulay की कहानी से वाकिफ नहीं हैं। अगर आपने भी suhasini mulay को बड़े पर्दे पर देखा हो तो इस वीडियो को अभी लाइक कर दीजिए। suhasini mulay ये नाम ऐसा है जिन्होंने ना सिर्फ अभिनय क्षेत्र में अपना नाम मशहूर किया बल्कि डॉक्यूमेंट्री फिल्म मेकिंग में भी योगदान दिया। आज की पीढ़ी ने suhasini mulay जी को कई सारे फिल्मों में मां के किरदार में देखा होगा। आशुतोष गोवारिकर की lagan फिल्म में आमिर खान की मां का किरदार उन्होंने ही निभाया था। तो चलिए उन्हें नजदीक से जानते हैं। suhasini mulay जी का जन्म पटना के मराठी परिवार में हुआ था। वो तारीख थी बीस नवंबर उन्नीस सौ पचास। उनकी माताजी विजया मुळे अपने ज़माने की मशहूर फिल्म हिस्टोरियन और डॉक्यूमेंट्री फिल्म मेकर थी। भारत सरकार का फिल्म संस्थान में उनका बड़ा सहयोग रहा है। इसी कारण से विजया मुळे को भारत सरकार और फिल्म फेस्टिवल की तरफ से ढेर सारे award भी मिले हैं। कुछ साल पहले यानी उन्नीस मई दो हज़ार उन्नीस को अठानवे साल की उम्र में विजया मुळे जी का निधन हुआ था। सुहासिनी तीन साल की थी तब उनके पिताजी का निधन हुआ था, इसीलिए उन्होंने अपना ज्यादातर जीवन माताजी के साथ गुजारा। माताजी के कारण ही सुहासिनी को भी फिल्म मेकिंग और अभिनय क्षेत्र में आना पड़ा। पर आगे चलकर सुहासिनी के जीवन ने ऐसा मोड़ लिया जिसके स्वरूप उन्हें फिल्मों से दूरियां बनानी पड़ी। पर उसके पहले बात करते हैं कि कैसे उन्हें अपने जीवन की पहली फिल्म bhuvan shome मिली। उन्नीस सौ पैंसठ के साल में पर्ल साबुन कंपनी ने suhasini mulay को मॉडल के रूप में चुना था। उस वक्त वो स्कूल में पढ़ रही थी। उस वक्त के मशहूर बंगाली फिल्म मेकर mrunal sen ने उन्हें पर्ल साबुन के एड में देखा और आगामी social drama film Bhuvan Shome में बतौर लीड एक्ट्रेस कास्ट कर लिया। जब ये फिल्म रिलीज हुई तब सुहासिनी मात्र सोलह साल की थी और उनके हीरो उत्पल दत्त थे। आपको ये भी बता दूं कि उस वक्त इस फिल्म को तीन नेशनल अवार्ड्स भी मिले थे।
तुम खाना नहीं खाओगी?
मैं तो कब की खा चुकी।
तो फिर ये किसके लिए?
ये शेनी के लिए। मुझे उसका भी ख्याल करना पड़ता है ना। सोचती हूँ जब मैं सासरे चली जाऊंगी तो उसकी देखभाल कौन करेगा। बड़ी फिक्र में हूँ।
शेनी कौन है? तुम्हारी बहन?
<laughs> <laughs> मैना, मैंने पाल रखी है।
इतनी बड़ी सामाजिक फिल्म करने के बाद सुहासिनी आगे चलकर बड़ी हीरोइन बन सकती थी और उनके पास मौका भी था, पर वो अपनी जिंदगी अपने शर्तों पर जीना चाहती थी। आमतौर पर अभिनेत्रियां रेड कार्पेट के इंतजार में अपनी पूरी जवानी कुर्बान कर देती है, पर इसी रेड कार्पेट को suhasini mulay ने इनकार कर दिया और आगे की पढ़ाई के लिए कनाडा चली गई। कनाडा में उन्होंने एग्रीकल्चरल टेक्नोलॉजी, सॉइल केमिस्ट्री और माइक्रोबायोलॉजी जैसे विषयों पर अध्ययन किया और शिक्षा के ओर पहला कदम उठाया। पर दो साल बाद उन्हें एहसास हुआ कि उन्हें फिल्म मेकिंग के संबंधित कोर्स करना चाहिए, इसीलिए वो मास कम्युनिकेशन में आई और ग्रेजुएट होकर दोबारा भारत लौट आई। अपने देश में आने के बाद उन्होंने सबसे पहले दूरदर्शन और एफ टी I I के लिए जॉब किया। पर एक इंटरव्यू में उन्होंने कहा कि दूरदर्शन के आंतरिक व्यवस्था के कारण उन्हें जॉब छोड़ना पड़ा। इतने साल गुजर जाने के बाद भी सुहासिनी को ये पता नहीं चला कि वो असल में किस फील्ड में काम करना चाहती हैं। पर एकाएकी उनकी जिंदगी उसी मोड़ पर आई जहां उनकी माताजी कार्यरत थी। उन्नीस सौ पचहत्तर के साल में दिल्ली में आयोजित हुए फिल्म फेस्टिवल में सुहासिनी असिस्टेंट के तौर पर काम कर रही थी। वहां मशहूर फिल्मकार satyajit rey साहब जूरी मेंबर में थे। उन्हें सुहासिनी का काम अच्छा लगा और उन्हें पर्सनल असिस्टेंट बनने का ऑफर दिया। उस वक्त वे जन अरण्य नामक बंगाली फिल्म बना रहे थे। उस वक्त satyajit rey साहब के सभी प्रोजेक्ट्स के लिए ढेर सारे अवार्ड्स मिल जाते थे, इसीलिए सुहासिनी ने उनके साथ काम करने का निर्णय लिया। आगे चलकर उन्होंने mrunal sen के लिए भी काम किया। सामाजिक फिल्म बनाने वाले दो महान व्यक्ति के साथ काम करने के बाद suhasini mulay को अपनी राह नजर आने लगी। उन्होंने ठान लिया कि वो भी सोशल अवेयरनेस फिल्में बनाएंगी। तो फिर क्या था, suhasini mulay ने अगले बीस साल में साठ डॉक्यूमेंट्री फिल्म बनाई, जिसमें से चार फिल्मों को नेशनल award भी मिले। दो हज़ार का दशक लगते लगते सुहासिनी जानी मानी डॉक्यूमेंट्री फिल्म मेकर बन चुकी थी। पर इस बीच उन्होंने कुछ फिल्मों के लिए अभिनय भी किया। पर suhasini mulay इस बात को भी मानती हैं कि अपनी पहली फिल्म bhuvan shome करने के बाद तीस साल तक वो फुल टाइम एक्ट्रेस नहीं थी। सही मायने में उनका अभिनय सफर उन्नीस सौ निन्यानवे में शुरू हुआ। मशहूर गीतकार गुलजार साहब की hututu फिल्म के साथ suhasini mulay ने अपना अभिनय सफर दोबारा शुरू किया। और किस्मत का खेल देखो, इस फिल्म के लिए भी उन्हें बेस्ट सपोर्टिंग एक्ट्रेस का नेशनल award मिला। उस वक्त वो अपने पचासवें साल में जी रही थी।
hututu के बाद suhasini mulay ने जो शुरुआत की वो आज भी अपने उच्च बिंदु की ओर जा रहा है। अब तक तो वो सिर्फ सोशल फिल्मों तक सीमित थी, पर आशुतोष गोवारिकर की फिल्म lagan रिलीज होने के बाद वो घर घर में पहचानी गई। suhasini mulay का करियर अपने आप में प्रेरणादायी है। उन्होंने अपने आप को इतना व्यस्त बना लिया कि शादी का ख्याल भी उनके मन में आया नहीं। एक इंटरव्यू में वो बताती हैं कि ऐसा नहीं है कि उन्होंने कभी शादी करना नहीं चाहा, पर उन्हें अपने हिसाब से पार्टनर मिला नहीं। अगले दस साल में उन्होंने खूब सारी फिल्मों में काम किया। कॉमेडी से लेकर सीरियस किरदार तक हर प्रकार के किरदार उन्होंने आजमा के देखे। खास बात ये थी कि हर किरदार में उन्होंने अपना सर्वश्रेष्ठ नमूना पेश किया। दो हज़ार ग्यारह के साल में अचानक suhasini mulay ये नाम न्यूज़ हेडलाइंस में आने लगा, क्योंकि उन्होंने उम्र के इकसठवें साल में अतुल गुर्तू नामक एक डॉक्टर से शादी की। ये फैसला सच में चौंकाने वाला था, पर suhasini mulay के लिए सही साबित हुआ। आज वो खुशहाल जीवन जी रही हैं और अभिनय क्षेत्र में भी एक्टिव है। अपने जीवन में उन्होंने कई सारे उतार चढ़ाव देखे। साथ ही पचास के उम्र में अभिनय क्षेत्र में दोबारा आकर सौ से भी अधिक फिल्मों में काम करते हुए स्टार कलाकार बनने का खिताब भी जीता। सच में suhasini mulay का पूरा जीवन प्रेरणादायी और असामान्यता से भरा हुआ है। तो मैं थी आपकी अनामिका। मेरी सुनाई हुई कहानी आपको कैसी लगी ये हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा और हमारे channel biography and real life stories को सब्सक्राइब करना न भूलें। नमस्कार।